नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा स्वस्त रहना है तो इन तरीगों से करें अपनी आतों की सफाई स्वस्त रहने के लिए समय समय पर आतों की सफाई बहर जरूरी हो जाती है सापदानी परतने के बावजूद कई बार हम घूमने फिरने या दावत आदी में ना जाने ऐसा कुछ खा लेते हैं जो नुकसान दायक होता है ऐसे में समय समय पर आतों की सफाई जरूरी हो जाती है आतों से बिसेले परदार्तों को दूर करने के कई कारगर उपाय मौजूद है तो आईए अब हम आपको बतारते हैं पहला उपाय गेहूं को पिस्वा कर उसका चोकर युक्त आटा पेट के लिए ज्यादा फायदेबंद होता है इससे आपकी आतों की सफाई आसानी से हो जाती है टिप नमबर टू तिरफला चून यानी हरण बहेड़ा और आमले का मिसरण आतों की सफाई के लिए बेहत असर कारग सावित होता है इससे ऐसे अचिडिटी और सरीर में पानी किट्टा होने जैसी समस्यां भी दूर होती है इतना ही नहीं या लिवर की भी सफाई करता है तीसरा उपाय है रात में सोने से पहले गुनगुने पानी के साथ एक चम्मच तिरफला चून लेना फायदेमन होता है चौता तरीका है पपीता पाचन प्रणाली का मित्रफल है पपीता पाचन प्रणाली का मित्रफल है पपीते में मौझूद पेपन नामक एंजयम खाना पचाता है और आंतों को साफ रखता है रात को गोजन करने से पहले पपीते की एक दो फान खाना लाबकारी होता है अब है पांचमा तरीका जिससे आप अपने आंतों की सफाई कर सकते हैं ग्रिन टीवी आंतों के डिटोक्सिफिकेशन में सायक होती है इसमें केटेचीन और गेलेट जैसे लाबकारी तक तो होते हैं जो चर्वी घठाते हैं वा लिवर की भी सफाई करते हैं चोकर युक्त आटा पेट के लिए भी लाबकारी होता है साथ ही आप गरम दूद में चोकर मिलाकर भी पी सकते हैं चट्वा उपाय है सुबह उटकर दो ग्लास गुनगुना पानी उसमें आदे निवू का रस मिलाकर पीना भी एक अच्छी आदत है इससे आटों की सफाई होती है और कबचे आदे की समस्या भी नहीं रहती तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक के बटन पर क्लिक कर दें और इस वीडियो को जास जादा सेयर करें ताकि आपके फ्रेंट्स और रिलेटिप्स के बास ये वीडियो पहुंच सके अगर आपको कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट से पूछ सकते हैं अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब निकिया तो उसे सब्सक्राइब कर ले